हाय एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। आज सुबह का ट्वेल्थ जनवरी का फर्स्ट आर्टिकल द editorial हम पढ़ने वाले हैं द हिंदू का, रेकलेस स्प्री इसका टाइटल है। ये आर्टिकल लिखा हुआ है जोशी मठ नाम की जगह पे ज़मीन के धंस जाने पे, और ये ज़मीन का धंसना जिसको हम सब्सिडेंस भी बोलते हैं, ये कितना आम हो चला है आजकल भारत के पहाड़ी एरियाज़ में, इसके क्या रीजंस हैं और सरकार क्या इसके लिए कर सकती है। चलिए, नेचुरल डिजास्टर पे लिखा हुआ आर्टिकल है, एनवायरमेंटल थीम का है। छः क्वेश्चंस मैं आपके सामने रख रहा हूँ। आर्टिकल को पढ़ लेना और पढ़ते पढ़ते साथ में जो ग्रामर वोकेबलरी हम डिस्कस करेंगे इन क्वेश्चंस पे आपको अप्लाई करनी है। साथ ही एक क्वेश्चन कॉम्प्रिहेंशन का भी है ताकि आर्टिकल अच्छे से पढ़ के आप इसको भी सॉल्व कर पाएँ। सॉल्यूशंस सभी के क्लास के लास्ट में करवाता हूँ। आइए क्लास को शुरू करते हैं। ऑलराइट, कह रहा है जी रेकलेस स्प्री, दोनों ही नए वर्ड्स हैं आपके लिए, तोड़ करके बताता हूँ, थोड़ा आपके दिमाग में बैठेंगे। देखिए, रैक का मतलब होता है केयर और लेस का मतलब होता है बिना, तो केयरलेस और रेकलेस एक ही बात है। कोई भी चीज़ अंधाधुन होकर के की जाती है तो वो रेकलेस कहलाती है, क्योंकि उसमें आप केयर नहीं करते हैं, आप बस उस काम को करते ही जाते हैं, करते ही जाते हैं। और ये स्प्री वर्ड है ना, इसका मीनिंग होता है झड़ी हिंदी में, और भी कई मीनिंग है, नाचने कूदने को भी स्प्री करना बोलते हैं, लेकिन यहाँ जो मीनिंग लगा है वो लगा है झड़ी का। अब झड़ी क्या होती है? एक सीरीज। फॉर एग्जाम्पल, आप शॉपिंग के लिए निकले, अब सुबह निकले हो दस बजे तक, रात को ग्यारह बजे तक शॉपिंग ही करते जा रहे हो, जहां जो दुकान दिखी जब तक पैसा पूरा फूंक करके नहीं आए घर नहीं घुसे। तो आप एक शॉपिंग स्प्री पे हैं आज, आपने शॉपिंग की झड़ी लगा रखी है। इसी तरीके से आप किसी आदत की भी झड़ी लगा सकते हैं। आपको पीने का शौक है, आप ड्रिंकिंग स्प्री पे हो। आपको पिज्जा खाने का शौक है, आप डोमिनोज पे चले गए और आज पिज्जा ईटिंग स्प्री पे लगे हो, सुबह से रात तक पिज्जा खाए जा रहे हो बार बार। इसको बिंज बोलते हैं कॉमन लैंग्वेज के अंदर इस वर्ड को, स्प्री को। कह रहा है ऐसी ही केयरलेस या रेकलेस स्प्री पे भारत सरकार उतर आई है पहाड़ी एरिया में कंस्ट्रक्शन करने के नाम पे। डैम बनाए जा रहे हैं, रोड बनाए जा रहे हैं, हो रहा है इससे डेवलपमेंट पहाड़ी एरिया में, लेकिन इससे लोगों को नेचुरल कैलामिटीज झेलनी पड़ रही हैं। अचानक से ज़मीन धंस जाती है, कभी लैंडस्लाइड होने लगती है। समझ में आ गए ना दोनों वर्ड्स, डिटेल में बता दिए आपको। रेकलेस मतलब कि केयरलेस, बहुत ही पागलपन वाला। स्प्री मतलब झड़ी, एक ऐसा आपका दिमाग में कोई चीज़ बैठ गई, बस अब उस काम को किए जा रहे हैं, बिंज कर रहे हैं, आप उस काम पे स्प्री कर रहे हैं। अब देखेंगे टाइटल पैराग्राफ से हो क्या रहा है। कह रहे जी authorities must heed science and people living near mines and dams. कह रहे जो अथॉरिटीज़ हैं, जो प्रशासन है, उसको हीड करना चाहिए। मस्ट का मतलब तो आप जानते ही हैं, चाहिए ही चाहिए, और हीड का मतलब होता है सुनवाई करना।
किसी की बात को सुनना। कह रहे हैं अथॉरिटीज को सुनवाई करनी ही चाहिए, और किसकी? एक तो साइंस की यानी कि विज्ञान की, और दूसरा उन लोगों की, उन पीपल की जो लिव नियर करते हैं, आसपास रहते हैं, माइंस के, खजानों के और डैम्स के यानी कि बांधों के। तो दोनों की अगर आप बात सुनेंगे ना तो ये रेकलेस स्प्री आप बंद कर देंगे। जो आप सालों दर सालों जो इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किए जा रहे हैं पहाड़ी एरियाज में, डैम्स के पास में, आप उसमें थोड़ी सी जो है नरमी लाएंगे। चलिए सेंटेंस का स्ट्रक्चर देख लेंगे। अथॉरिटी सब्जेक्ट है, मस्ट हीड इसकी वर्ब है। हीड का मतलब मैंने आपको बता दिया, किसी चीज़ की सुनवाई करना। अब देखो मेरा आपसे एक सवाल है, अभी इस हीड वर्ड के आगे जो है अगर मैं टू लगा दूं और बहुत जगह आपको लगा हुआ मिलेगा, मैं आपसे ये पूछ रहा हूं आप कैसे डिफरेंस करेंगे सेंटेंस में, कब तो हीड वर्ड अपने आगे टू लेगा और कब हीड वर्ड अपने आगे टू नहीं लेगा। समझ पा रहे हो ना क्वेश्चन को? हीड के आगे बहुत जगह टू लगा हुआ होता है और वो भी सही होता है, आज नहीं लगा हुआ है और क्यों नहीं लगा हुआ है ये आपको बताना है। कब लगाओगे कब नहीं लगाओगे, इस कॉन्सेप्ट को आपको समझना आना चाहिए। चलो जिनको आता होगा वो इतनी देर में समझ गए होंगे। अब फटाफट से इस कॉन्सेप्ट को देख लेते हैं। देखिए ये कॉन्सेप्ट है वर्ब और नाउन के सेम फॉर्म रखने का। बहुत सारे वर्ड्स हैं इंग्लिश में जिनकी वर्ब फॉर्म और नाउन फॉर्म सेम होती है, आप उसमें डिफरेंस नहीं कर पाते हो, और डिफरेंस नहीं कर पाने की वजह से आप पहचान नहीं पाते हो कि वर्ब फॉर्म तो कोई प्रेपोजिशन नहीं लेगी अपने बाद में, नाउन फॉर्म के बाद में एक प्रेपोजिशन फिक्स्ड है। ये सारे वर्ड्स मैंने आपके सामने मोटे मोटे लिख दिए हैं, बेसिक्स में भी आपको करवा दिए गए हैं। Heed, impact, attack, target, order, stress, emphasize, control and access. Heed अगर वर्ब है, सुनवाई करने की बात कर रहे हैं तो कोई प्रेपोजिशन नहीं लेगा। लेकिन अगर हीड नाउन है, हीड का मतलब ही है सुनवाई, सुनवाई करना नहीं, सुनवाई नाउन फॉर्म में, तो इसके बाद में टू लगा हुआ होता है। तो सेंटेंस की रिक्वायरमेंट देखनी है, वर्ड क्या काम कर रहा है और उसके हिसाब से प्रेपोजिशन को आपको चिपकाना है। अटैक एक वर्ब भी है, अटैक का मतलब होता है हमला करना, और अटैक एक नाउन भी है, नाउन फॉर्म में इसका मतलब होता है हमला, हमला करना नहीं हमला। तो जब हमले की बात हो नाउन फॉर्म में, अटैक के बाद में ऑन आता है, वर्ब फॉर्म में नो प्रेपोजिशन। टारगेट का मतलब टारगेट लगाना और टारगेट का मतलब निशाना। ऑर्डर का मतलब है ऑर्डर करना और ऑर्डर का मतलब होता है एक, समझ गए ना, ऑर्डर नाउन फॉर्म में। स्ट्रेस का मतलब होता है जोर डालना वर्ब फॉर्म में, नाउन फॉर्म में स्ट्रेस का मतलब होता है जोर या किसी चीज पे तनाव या दबाव, है ना। कंट्रोल करना या कंट्रोल, एक्सेस पाना या एक्सेस, है ना। इस तरीके से सारे वर्ड्स नाउन और वर्ब फॉर्म में एक जैसे दिखाई देते हैं। अब कुछ मैं आपको क्वेश्चंस करवाता हूं, दिमाग में और अच्छे से कॉन्सेप्ट बैठेगा। Only the general manager can access to the bank account of the company. महज जो जनरल मैनेजर है वो एक्सेस कर सकता है कंपनी के बैंक अकाउंट्स को। और अगला सेंटेंस देखो, only the general manager has the access to the bank account of the company. सिर्फ जनरल मैनेजर के पास एक्सेस है, पहुंच है, उपलब्धता है बैंक अकाउंट की जो है कंपनी के। दोनों सेंटेंस एक ही हैं। अब ध्यान से देखना, फर्क है इनमें। फर्क ये है, यहाँ पे कैन हेल्पिंग वर्ब है, एक्सेस मेन वर्ब है। कैसे पता लगा? अरे भाई हेल्पिंग वर्ब के बाद मेन वर्ब तो आएगी ना, मॉडल तो अपना मेन वर्ब लेगी लेगी।
तो एक्सेस बन गई मेन वर्ब, और वर्ब बनने के बाद एक्सेस के आगे का टू निकल जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो सेकंड सेंटेंस है ना, इसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं है, यहाँ पे मेन वर्ब लगी हुई है हैज, और इसके बाद कोई दूसरी वर्ब नहीं आ रही है। हैज के बाद में वी थ्री आती है तो वी थ्री नहीं आ रही है, यहाँ पे नाउन आ रहा है एक्सेस। एक्सेस एक नाउन भी है, है ना। I have a pen, you have some respect, she has a car, the company या मैनेजर हैज द एक्सेस, है ना, हैज प्लस में एक नाउन। अब इस नाउन के बाद में टू बिल्कुल ठीक है, इस वर्ब के बाद में टू गलत है। तो सेंटेंस को ब्रेक करेंगे और फिर देखेंगे क्या वर्ड कौन सा काम कर रहा है। We ordered for a pizza, we place an order for a pizza. यहाँ पे ऑर्डर एक वर्ब है, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी हुई है। यहाँ पे प्लेस्ड वर्ब है, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी हुई है। ऑर्डर एक नाउन है, एन नाम के आर्टिकल के बाद में लिखा हुआ है। तो जब ये वर्ब है ना ऑर्डर्ड, इसके बाद का फॉर निकाल दो और ऑर्डर नाउन जो है एन जो है आर्टिकल के बाद में आ रहा है, उसके बाद का फॉर बिल्कुल ठीक है। बस यही आपको ऊपर बताया गया। ऑर्डर अगर वर्ब हो तो कोई प्रेपोजिशन नहीं लेगी, ऑर्डर अगर एक नाउन हो तो अपने बाद में फॉर लेगा। थोड़ा सा गहरा कॉन्सेप्ट है पर बहुत आसान है। The court stressed on the need to curb corruption, the court put stress on the need to curb corruption. Court ने स्ट्रेस किया, कोर्ट ने तनाव दिया, जो है जोर दिया इस जरूरत पे जो है कर्ब करने की, कंट्रोल करने की भ्रष्टाचार को। यहाँ पे स्ट्रेस एक वर्ब है, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी हुई है, कोर्ट सब्जेक्ट है आपका। और यहाँ पे पुट वर्ब की सेकंड फॉर्म है, कोर्ट सब्जेक्ट है और पुट वर्ब का ऑब्जेक्ट है स्ट्रेस नाम का नाउन। इसका मतलब होता है दबाव। तो जब ये नाउन है ना सर, तो इसके बाद का ऑन सही है और इसके बाद का ऑन जो है गलत है वर्ब के बाद का। यहाँ से ऑन को निकालेंगे, यहाँ से फोर को निकालेंगे और यहाँ से टू तो हम निकाल ही चुके हैं। समझ में आ गया कॉन्सेप्ट? चलो आज देख लो, यहाँ पे हीट जो है ना, मस्ट हेल्पिंग वर्ब के बाद में मेन वर्ब है भाई, टू नहीं आएगा, इस वजह से नहीं लगा हुआ। चलो अब इसी तरीके से लॉजिक से पढ़ते हुए आगे बढ़ना है। सारे आर्टिकल की वोकैब मैं आपको दिखा देता हूँ शुरू में ही, ताकि आप इसको स्मूथली पढ़ सकें। उसी के साथ मॉक टेस्ट जिन प्यारे बच्चों ने अभी तक नहीं लिए हैं और टेक्स्ट बुक के मॉक टेस्ट की उनको ज़रूरत है, तो अभी संक्रांति सेल शुरू हो चुकी है 12 से 14 जनवरी की, तीन दिनों की सेल है। टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ में एक साल का मॉक टेस्ट पास आपको मिल जाता है। SSC, banking, state exams, defence, railways, सभी एग्जाम्स का एक सिंगल पैक है जिसमें पचास साठ हज़ार मॉक टेस्ट मिलते हैं हर वैरायटी के, हर डिफिकल्टी लेवल के। सेल का फ़ायदा उठाने के लिए कमेंट सेक्शन में लिंक रखा है टेक्स्ट बुक का, जाके क्लिक करें, आपको मॉक टेस्ट पास दिखाएगा टू डबल नाइन का। इस पास पे एडिशनल डिस्काउंट लेने के लिए कोड लगाएं वाई टी टेन। जैसे इस कोड को अप्लाई करेंगे आपको मिल जाएगा एडिशनल डिस्काउंट, टू सिक्सटी नाइन में आपको पास मिल जाएगा। कोड लगाना ना भूलें, मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए वाई टी टेन कमेंट सेक्शन में लिंक रखा हुआ है। चलिए अपनी वोकैब शीट है, सारे वर्ड्स हैं, एक एक करके इनको देख लेते हैं। आज के वर्ड्स आ रहे हैं मैनिफेस्ट से। डेप्रिवेशन तो लास्ट कर ही चुके हैं हम, है ना। मैनिफेस्ट का मतलब होता है किसी चीज़ का रियल बनना, साकार होना। हिंदी में इसका मतलब होता है, अगर शुद्ध हिंदी में, अवतरित होना।
Lord Vishnu manifested himself as God Ram. Vishnu भगवान ने अपने आप को अवतरित किया भगवान राम के जो है जो रूप में। मैं आपको बता रहा हूं, जैसे आप हिंदी समझते आए हो, बोलते आए हो ना, वहीं पे वर्ड भी फिट होता है। अवतार लेना या अवतार लेना तो साकार होना, रियल बनना, मैनिफेस्ट वर्ड का ये मतलब है। Her dreams of being independent manifested with her selection for the job. उसके जो सपने थे आज़ाद होने के, वो मैनिफेस्ट कर गए, साकार हो गए, रियल बन गए उसके सिलेक्शन के साथ ही नौकरी के अंदर फॉर द जॉब. मैनिफेस्ट को, रियल बनने को रियलाइज, मटेरियलाइज, एक्चुअलाइज भी बोलते हैं। ये वर्ड मैनिफेस्ट आर्टिकल में देखेंगे, किसी भी चीज़ के सच होने की बात को बोलते हैं मैनिफेस्ट होना। अगला वर्ड है जी सर्कमस्टेंस, कॉमन सा वर्ड है, इसको हिंदी में बोलते हैं हालात, situation, condition, context. The island nation is going through extremely dangerous circumstances. ये जो आइलैंड नेशन है, ये जो टापू से बना हुआ देश है, ये गो थ्रू कर रहा है, गुजर रहा है बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हालातों से, बहुत ही ज़्यादा खतरे भरे सर्कमस्टेंसेस से। चलिए अगला जो वर्ड है, ये एक नहीं है, तीन है, और ये तीनों है phrasal verbs, set aside, lay aside और पुट असाइड। तीन वर्ब्स हैं और तीनों के दो मीनिंग है। सेट असाइड के भी हैं ये मीनिंग, ले असाइड के भी हैं और पुट असाइड के भी हैं, और दोनों मीनिंग आपको समझने हैं। देखिए असाइड का मतलब होता है साइड में। अगर किसी चीज़ को सेट, ले या पुट कर रहे हैं ना, तो आप उसको साइड में या तो रख रहे हैं, या सेट करके रख रहे हैं, या उसको लिटा करके रख रहे हैं। बात एक ही है, सेट करना, पुट करना, ले करना, लिटा के रखना, बिठा के रखना, सेट करके रखना। अगर किसी चीज़ को मेरे भाई साइड में रख रहे हो ना, तो दो रीजन से साइड में रखोगे, या तो वो आपके काम की नहीं है, और या फिर आज आपके काम नहीं है, कल आपके वो काम आएगी। तो अगर आपके काम की नहीं है ना, तो इन तीनों का मतलब हो जाएगा आप उस चीज़ को कैंसिल या इग्नोर कर रहे हैं। और अगर आपके काम की है, आज नहीं है कल आएगी, तो आप उसको सेव फॉर फ्यूचर कर रहे हैं। बिल्कुल लॉजिक से बता रहा हूँ तीनों के मीनिंग क्या होते हैं, यही मीनिंग है। या तो किसी चीज़ को कैंसिल या इग्नोर कर देना जो आपके काम की ना हो, और या फिर किसी चीज़ को फ्यूचर के लिए सेव कर देना, जब आपके काम पड़े तब वो आपके काम आए। The court has set aside the provision of reservation for Marathas for for state government jobs. Court ने सेट असाइड कर दिया है, साइड में रख दिया है उस नियम को, प्रोविजन को जो था आरक्षण का मराठाओं के लिए स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स में महाराष्ट्र की। अब कोर्ट ने क्या किया इस प्रोविजन को कैंसिल या इग्नोर किया है। कोर्ट को लगता है ये काम का नहीं है, तो सेट असाइड का पहला वाला मीनिंग यहाँ पे निकल आया। लेकिन दूसरा देखो, all of us should set aside a portion of our income for future. हम सभी को साइड में रखना चाहिए, सेव फॉर फ्यूचर करना चाहिए अपनी इनकम के एक छोटे से हिस्से को आने वाले वक्त के लिए। यहाँ पे बात हो रही है सेव करने की। पूरे लॉजिक से समझ गए हो तीनों के मीनिंग। अब दो मीनिंग है, आज एक मीनिंग आर्टिकल में इन्हीं फ्रेजल वर्ब्स का आपको दिखेगा। अगला वर्ड है जी प्रोन। प्रोन का मतलब होता है डिफेंसलेस। प्रोन वर्ड कहां से बना है?
जब आप लेट जाते हैं ना अपनी छाती के दम पे, है ना, जब आपको पुलिस वाले लेटा देते हैं, कुछ काम आप गलत कर रहे होते हो, तो आपको क्या बोलते हैं, अपना फेस नीचे करके लाई फेस डाउन करें। या आपको डॉक्टर कभी-कभी छाती के दम पे लेटाता है अगर आपको कोई सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो वो आपकी प्रोन पोजीशन होती है। और वो प्रोन पोजीशन जो है ना, जिसमें आप छाती के दम पे लेटते हो, आप बहुत डिफेंसलेस होते हो, ना आप देख पा रहे हो आसपास क्या हो रहा है, ना आप कोई हरकत कर सकते हो, हाथ आपके नीचे हैं। तो प्रोन यानी कि डिफेंसलेस वर्ड को ऐसे ही यूज किया जाता है, छाती पे लेटने की बात नहीं हो रही है, ये प्रोन वर्ड का मीनिंग ऐसा निकला है अब, है ना। The poor and illiterate are prone to being involve in crime. Poor और इलिटरेट जो हैं वो डिफेंसलेस होते हैं, मजबूर होते हैं क्राइम में इन्वॉल्व होने के लिए। ना उनके पास समझ होती है ना पैसा होता है, क्राइम में इन्वॉल्व होना बहुत ईजी हो जाता है उन लोगों के लिए मजबूरी में। ससेप्टिबल और वल्नरेबल प्रोन के दो सिनोनिम्स हैं, तीनों ही सिनोनिम्स अपने बाद में टू प्रेपोजिशन लेते हैं। Susceptible to something, vulnerable to something, prone to something. चलो लास्ट वर्ड करवा रहा हूं आज का आपको, पिलग्रिमेज। नया वर्ड है आपके लिए, हिंदी बोलते हैं इसको तीर्थ यात्रा, ये एक वन वर्ड है, ठीक है। तीर्थ यात्रा, जब आप कहीं चार धाम की यात्रा पे चले गए, आप मक्का मदीना चले गए, आप जेरूसलम चले गए, कहीं भी घूमने चले गए रिलीजियस जो है जर्नी पे, दैट इज योर पिलग्रिमेज। और जो आदमी पिलग्रिमेज करता है उस आदमी को यानी तीर्थ यात्री को हम बोलते हैं पिलग्रिम। तो ये दोनों वन वर्ड्स आपको याद रखने हैं। तीर्थ यात्रा को क्या बोलते हैं? पिलग्रिमेज। और तीर्थ यात्री को क्या बोलते हैं? Pilgrim. Most Muslims try to make a pilgrimage to Mecca for at least once in their life time. ज़्यादातर जो मुस्लिम्स हैं वो ट्राई करते हैं कि एक पिलग्रिमेज करें, कोशिश करें कि एक तीर्थ यात्रा करें मैका की, कम से कम जीवन में एक दफ़ा, at least once in their life. चलिए यही पांच छह वर्ड्स डिटेल में हो गए हैं। अब आ जाओ आर्टिकल पे, जब ये वर्ड्स आएंगे वहां पे आपका रिवीजन हो जाएगा। एक समरी आपको दे देते हैं। देखो अभी भी क्या हुआ, जोशीमठ नाम की जगह पे पहाड़ों में एक सब्सिडेंस हुआ। सब्सिडेंस का मतलब होता है जमीन का धंस जाना। अचानक से पड़े पड़े जमीन अंदर धंस गई, है ना, डूब रही है पानी में, पानी ऊपर आ गया, जमीन नीचे चली गई। तो ये घटनाएं जो है ना जोशीमठ में हुई हैं, ऐसी घटनाएं और भी जगह हो रही हैं, कभी उत्तराखंड में, कभी हिमाचल में, कभी असम में या गुजरात में भी। और इन सबके पीछे रीजन है जमीन से संसाधनों का तेजी से निकाले जाना, और दूसरा सरकार के द्वारा बहुत बड़ी संख्या में, बहुत बड़ी मात्रा में डैम्स का और सड़कों का बनाया जाना। हमारा आर्टिकल ये कह रहा है कि अब तो साइंस और लोगों की सुन लो, ये घटनाएं इतनी आम हो गई हैं, कहीं ऐसा ना हो आपको फर्क पड़ना बंद हो जाए, क्योंकि लोगों को तो पड़ता है फर्क, जिनके घर पानी में चले जाते हैं उनको फर्क पड़ता है। तो इन इस रेकलेस स्प्री पे आपको लगाम लगानी होगी। कोई नई रिसर्च करवाओ, कोई इन्वेस्टिगेशन करवाओ, ताकि आपको पता लगे कि कितने डैम बनाना सेफ होता है और किसके बाद में सब्सिडेंस का जो है खतरा बढ़ जाता है। तो आज की जो टोन है सरकार के लिए सजेस्टिंग टोन है और थोड़ी साइंटिफिक टोन है। साइंस की बात करेगा बार बार कि साइंस के थ्रू हमें चलना चाहिए, साइंस की बात सुननी चाहिए, है ना। साइंटिफिक टोन का आज का आर्टिकल कहला सकता है। चलिए अब शुरू करें आर्टिकल को, आ जाओ।
कहानी की तरह ही है। कह रहे जी the land subsidence in Joshimath has become emblematic of geological disaster that has in fact manifested across India, comma, in the neighborhood of several large resource extraction projects. कह रहे जो लैंड सब्सिडेंस है, सब्सिडेंस मैंने आपको बता दिया किसी चीज़ का सबसाइड होना, डिक्लाइन या कोलैप्स कर जाना, पानी में डूब जाना। कह रहे जो जमीन का डूब जाने का काम है, धंस जाने का काम है, जोशी मठ नाम की जगह पे ये बन चुका है एक एम्ब्लेमेटिक। एम्ब्लेमेटिक का मतलब है प्रतीकात्मक। ये प्रतीकात्मक बन चुका है, ये एक साइन बन चुका है, एक जो है एग्जाम्पल बन चुका है, सिंबल बन चुका है। और किस चीज़ का भाई, ऑफ लगा के बता रहे हैं, एक जियोलॉजिकल डिजास्टर का, ऐसी तबाही का, ऐसी आपदा का जो जियोलॉजी से रिलेटेड है, धरती के विज्ञान से रिलेटेड है। जियोलॉजी क्या होती है? स्टडी ऑफ जो है जियो है ना, स्टडी ऑफ द अर्थ। तो जियोलॉजी का डिजास्टर ये बन चुका है। और ये कौन सा डिजास्टर है भाई? ये वही डिजास्टर है जिसने मैनिफेस्ट किया है, जिसने बार बार अवतार लिया है, वास्तव में जो सच हुआ है पूरे भारत में, अक्रॉस इंडिया। सिर्फ यही नहीं हुआ, इसके पहले भी कहीं हो चुका है। और कहाँ पे हुआ है? जब जब ये हुआ है, ये हुआ है आस पड़ोस में, इन द नेबरहुड में कई सारे बड़े बड़े रिसोर्स एक्सट्रैक्शन प्रोजेक्ट्स में से। ऐसे प्रोजेक्ट्स जहां पे रिसोर्स को जमीन से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, चीजों को जमीन से खनन करके बाहर निकाला जाता है। आगे बात समझ में? तो कई जगह चीजें बाहर निकाली जा रही हैं जमीन से बहुत बड़ी मात्रा में, और ये जोशी मठ जैसा सब्सिडेंस वहां भी होता है। और ये जोशी मठ तो है उनका एक प्रतीक बन गया, एक सिंबल बन चुका है जोशी मठ। चलिए सब्सिडेंस आप समझ चुके हैं, जमीन का धंसना, इसकी वर्ब है हैज, हैज बिकम। दैट की वर्ब है हैज मैनिफेस्टेड, मैनिफेस्ट होना मतलब किसी चीज का रियल होना, एक्चुअलाइज होना, रियलाइज होना, साकार होना। एम्ब्लेमेटिक, सिंबॉलिक, किसी चीज के लिए प्रतीकात्मक हो जाते हैं, एग्जाम्पल बन जाते हैं, परफेक्ट। रिसोर्स एक्सट्रैक्शन आपको मैंने बता दिया, संसाधनों का खनन, संसाधनों को जमीन से निकालना। चलो और क्या हुआ जी, बाकी जगह की बताएगा आपको। कह रहा है जोशीमठ को भूल जाओ, इससे पहले क्या हुआ था। कह रहा है there have been reports of subsidence from the Jharia, Bar Bhurkunda, Kapasara, Raniganj and Talcher coal mines from Delhi and Kolkata due to over extraction of ground water and from Mehsana for hydrocarbons. कह रहे ऐसी रिपोर्ट्स रही हैं पहले भी सब्सिडेंस की, जमीन के धंसने की, इन सभी कोल माइन से। ये जगहों पे जो कोल माइंस हैं, कोयले की खाने हैं, जब कोयला निकाला गया तो यहाँ भी जमीन धंसी। और ऐसी ही रिपोर्ट्स आई हैं दिल्ली कलकत्ता से, जब पानी को बहुत निकाला गया, जमीनी पानी को ओवर एक्सट्रैक्ट किया गया। और ऐसी ही रिपोर्ट्स आई हैं गुजरात के मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट से, जब जमीन से हाइड्रोकार्बन्स को निकाला गया, कच्चे तेल को निकाला गया। आगे बात समझ में? रिपोर्ट्स की वर्ब क्या है? हैव बिन, लिंकिंग वर्ब लगी हुई है, रिपोर्ट्स ऐसी रही हैं, है ना। लिंकिंग वर्ब क्या है? कोई एक्शन नहीं बताती, एक स्टेट बताती है, ऐसी रिपोर्ट्स रही हैं। देयर का कोई कनेक्शन नहीं है इस बिन के साथ में या हैव के साथ में। हैव बिन रिपोर्ट्स की वर्ब है। देयर जब भी शुरू में आ जाए, उसके बाद में जो वर्ब रखी हो उसका सही सब्जेक्ट वर्ब के बाद में रखा होता है। अगर वो प्लूरल हो तो वर्ब प्लूरल, अगर वो सिंगुलर हो तो वर्ब सिंगुलर। देख पा रहे हो ना सब चीजें, प्रैक्टिकली बता रहा हूं आपको मैं। रिपोर्ट्स लिखा हुआ है तो हैव आया है, अगर इस एस को निकाल दूं तो अभी इसका हैज बनाना पड़ेगा। चलो कह रहे जी last year land in Chamba Himachal Pradesh began to sag shortly after a hydroelectric project power project began test runs. कह रहे जी पिछले ही साल भूमि जो थी जमीन हिमाचल के चंबा डिस्ट्रिक्ट में या चंबा एरिया में शुरू कर गई है सैग करना। सैग का मतलब होता है ढीला पड़ना, दरारें पड़ना, अंदर जो है धंस जाना। सब्सिडेंस जो एक घटना है ये एक नाउन है, है ना, किसी चीज़ का कोलैप्स। सैग एक वर्ब है, किसी चीज़ का कोलैप्स होना, धीमे धीमे अंदर पानी में डूबना। तो जमीन जो है डूबने लगी, सैग करने लगी, हवा निकले हुए गुब्बारे की तरह। सैग का मतलब होता है हवा निकला गुब्बारा। और कब? शॉर्टली आफ्टर, बिल्कुल बाद में ही एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट ने जब शुरू किया अपनी टेस्ट रन को। टेस्ट रन का मतलब है अभी पूरी तरह से शुरू नहीं हुआ था, सिर्फ टेस्ट करके देखा गया था इसको। कह रहा हुआ कैसे सारा काम जी? कह रहा जी calling into question the effects of the Tapovan Vishnugad facility near Joshimath in Uttarakhand. कह रहे सारा काम हुआ कॉल इनटू क्वेश्चन करते हुए, सवालों में खड़ा करते हुए, और किसको? असर को तपोवन विष्णुगढ़ फैसिलिटी के जो जोशीमठ के नियर है उत्तराखंड के अंदर। आगे बात समझ में? तो हिमाचल में कुछ हो रहा था तो लोग शोर मचाने लगे कि बाजू में उत्तराखंड है, वहां पे तपोवन प्रोजेक्ट हो रहा है, उसी वजह से हमारे यहाँ भी कुछ ना कुछ गलत हो रहा है। अब ये तपोवन विष्णुगढ़ फैसिलिटी क्या है, इसको आपको नेट पे देखना पड़ेगा, यहाँ पे डिस्कस करेंगे तो लंबा हो जाएगा, है ना। प्रोजेक्ट है इंफ्रा प्रोजेक्ट, लैंड की वर्ब है बिगिन, प्रोजेक्ट की वर्ब है बिगिन, सैग करना, गुब्बारे की जैसे हवा निकल जाती है, गुब्बारा लटक जाता है ना, वैसे जमीन भी लटकने लगी, अंदर ही धंसने लगी, और कुछ देखने वाला इसमें है नहीं। कॉल इनटू क्वेश्चन यहाँ पे पीपीएस है, प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस सेक्शन। जब ये सारा काम हुआ तो ये कॉल इनटू क्वेश्चन भी करने लगा। कॉल इनटू क्वेश्चन करना, किसी चीज को सवालों के घेरे में लाना, सवाल खड़े करना। कह रहे जी in 2010 some months after a tunnel boring machine nicked an underground aquifer near Joshimath leading to substantial water discharge. Two researchers wrote in Current Science that the sudden and large-scale dewatering of the strata has the potential to trigger ground subsidence in the region. अब ये सेंटेंस लंबा है, देखो कितना बड़ा है और भारी भरकम है। एक बार पूरा पढ़ दिया मैंने, अब देखो तरीका क्या है इसको पढ़ने का, आधा आधा करके। कह रहे 2010 में भी कुछ हुआ। क्या हुआ भाई? हुआ ये कि कुछ ही महीने बाद, सम मंथ्स आफ्टर, और किसके, जब एक tunnel boring machine, tunnel boring क्या होता है? टनल मतलब गुफा, बोरिंग मतलब खोदना, गुफा खोदने वाली जो मशीन ने निक कर दिया, निक का मतलब होता है चीरा मारना, हल्का सा। जब इसने चीरा मार दिया, और किसमें, एक अंडरग्राउंड एक्वाफर में। एक्वाफर क्या होता है? ग्राउंड वाटर की एक लेयर होती है, उसके नीचे पानी जो है ना ग्राउंड का एक, एक पूरी नीचे कोई टैंक नहीं बना हुआ जमीन के नीचे जिसमें से ग्राउंड वाटर अपने निकाल रहे हैं। जमीन है उसके नीचे पानी है, फिर जमीन है, फिर नीचे पानी है, फिर जमीन है, फिर नीचे पानी है, इसीलिए बोरिंग को नीचे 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 लेके जाते हैं अपने। तो एक्वाफर क्या होता है? पानी की एक परत होती है ग्राउंड वाटर की, जो 20-50 साल लोग लोग पीते हैं और फिर वो जो है खत्म हो जाती है, फिर और नीचे से पानी निकालना पड़ता है, है ना, एक पानी की परत को बोलते हैं।
कह रहे जब इस मशीन ने पानी की इस संरचना को, एक्वेफर को, ग्राउंड वाटर के, और कहाँ पे, जोशीमठ के नपास में निक कर दिया, हल्का सा उसमें चीरा मार दिया 2010 में। और कैसे हुआ सारा काम? सारा काम हुआ लीड टू करते हुए बहुत ही बड़े पानी के डिस्चार्ज की तरफ, बहुत ही बड़े पानी के बाहर निकलने की तरफ। कह रहे इस 2010 की कुछ घटना के कुछ महीने बाद ही हुआ क्या? हुआ ये, दो रिसर्चर्स ने लिखा करंट साइंस नाम की मैगजीन में, दैट वो ये कि जो सडन और लार्ज स्केल डिवाटरिंग है, जो तेजी से होने वाली लार्ज स्केल और अचानक से होने वाली जो पानी का निकलना, डिवाटरिंग मतलब वाटर का डी होना, पानी का जमीन से निकलना। कह रहा है और किसकी, इस स्ट्रेटा की, इस एक्वेफर की, स्ट्रेटा मतलब वही जमीन की परत। कह रहा है इस जमीन की परत की, पानी की परत की, कह रहा है इसमें पोटेंशियल है, इसमें ताकत है कि ये ट्रिगर कर सकती है, ये उकसा सकती है, भड़का सकती है ग्राउंड में सब्सिडेंस को, जमीन में जो है कोलैप्स को, इस पूरे रीजन के अंदर। तो 2010 में भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के चक्कर में सरकार से गलती हुई थी, ग्राउंड वाटर के एक्वाफर को इन्होंने चीरा मार दिया, सारा पानी बाहर आ गया। रिसर्चर्स लिखने लगे ये पानी बाहर आते हुए देख करके ये लग रहा है कि यहाँ पे जमीन धसेगी, और 10 साल बाद धस भी गई। चलो जी, मशीन की वो है निक्ट, निक का मतलब है चीरा मारना, कट करना। एक्वेफर मैंने आपको बता दिया, अंडरग्राउंड वाटर सप्लाई है ना। रिसर्चर्स की वर्ब है रोट। डिवाटरिंग का मतलब होता है पानी का बाहर निकलना, डी प्लस में वाटर है जिसकी वर्ब है डिवाटरिंग की, है ना। अच्छा, और इसमें कुछ देखने वाला है? स्ट्रेटा मैंने आपको बता दिया, ये एक्वेफर और स्ट्रेटा एक दूसरे के सिनोनिम्स ही हैं। स्ट्रेटा क्या होती है? ये ऐसे परतें हैं, इनको बोलते हैं स्ट्रेटा, है ना। तो ये एक स्ट्रेटा, दो स्ट्रेटा, तीन स्ट्रेटा, चार स्ट्रेटा, तो यही एक्वेफर्स हैं, यही स्ट्रेटास हैं। अब ये स्ट्रेटा नाम का जो वर्ड है ना, इस पे ग्रामर का कॉन्सेप्ट बनता है। इस वर्ड पे नहीं, मतलब इससे मिला हुआ है, वो कनेक्टेड है। इंग्लिश में बहुत सारे ऐसे नाउन्स हैं जिनके पीछे यू एम आता है, ग्रीक रूट के हैं शायद, ये लैटिन या ग्रीक रूट है। ये नाउन्स जब यू एम लगाते हैं ना, तब तो ये होते हैं सिंगुलर, लेकिन जब ये यू एम निकल जाता है और इनकी जगह ए लग जाता है तो ये नाउन हो जाते हैं प्लूरल। जैसे कि स्ट्रेटम और स्ट्रेटा, स्ट्रेटम सिंगुलर है और स्ट्रेटा प्लूरल है। डेटम और डाटा, यहाँ डेटा लिख देता हूं, ठीक है। डेटम यानी एक single piece of information, data मतलब बहुत सारा डेटा, मीडियम मतलब एक, मीडिया मतलब कई सारे, बैक्टीरियम मतलब एक बैक्टीरियम, बैक्टीरिया मतलब कई सारे बैक्टीरिया, पोडियम मतलब एक मंच, पोडिया मतलब कई सारे मंच, करिकुलम मतलब एक सिलेबस, करिकुला मतलब कई सारे सिलेबसेस। तो इस तरीके से इन वर्ड्स को और भी है, अडेंडम अडेंडा, है ना, कोरिगेंडम कोरिगेंडा, तो ये सारे वर्ड्स आपको दिमाग में बिठाने हैं। यू एम से बनने वाले सिंगुलर होंगे, अगर यू एम निकल जाएगा तो रह जाएगा ए, वो हो जाएगा प्लूरल। बढ़े आगे, आज के क्विज में पूछा गया क्वेश्चन आपसे, देख लेना, बैक्टीरियम बैक्टीरिया भी बता रहा हूं, ये है सिंगुलर, ये है प्लूरल। आगे कह रहा है जी, क्या कह रहा है? कह रहा है जी determining whether the ongoing incident can be traced directly to the 2009 aquifer puncture is complicated by the lack of long-term scientific investigation of the area. कह रहा है डिटरमिन करना, निर्धारित करना इस चीज को, हाँ या ना, वेदर जो ऑनगोइंग इंसिडेंट है, जो हाल की घटना है, ये ट्रेस की जा सकती है, लिंक की जा सकती है सीधे सीधे, और किससे? 2009 के एक्विफर पंक्चर से।
एक्विफर में होने वाले चीरे से उसके अंदर छोड़ने होने वाले जो निक्स है। कह रहे ये जो डिटर्मिन करने का काम है ना, ये कॉम्प्लिकेटेड है, और किससे? ये है lack of long term scientific investigation से। लंबे टर्म में 10 साल में कोई साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन हुई नहीं इस एरिया में, इसी वजह से ये काम जो है कॉम्प्लिकेटेड है। आगे बात समझ में? डिटर्मिनिंग आपका सब्जेक्ट है, इसको दे देते हैं green colour. Green colour where are you, ठीक है। इसकी वर्ब है is complicated, determining is, is complicated. Incident की वर्ब है कैन बी ट्रेस्ड, और कुछ देखने वाला इसमें है नहीं। ट्रेस करना, लिंक करना एक ही बात है, कौन सी चीज किससे ट्रेस हो रही है वही चीज उससे लिंक भी की जा रही है। My success can be trace to my hard work, मेरी कामयाबी को मेरी मेहनत से लिंक कर सकते हो, ट्रेस कर सकते हो, है ना। कह रहा हूँ January fifth the NTPC issued a statement washing its hands off the unfolding crisis after locals began pointing fingers at Tapovan Vishnugad as well as Helang Marwari bypass as part of the Chardham project. अब हुआ क्या, देखो ये तो आप समझ ही गए, यहाँ पे पानी का एक वो जो है नीचे अंडरग्राउंड वाटर सप्लाई टूटी थी, उसकी बाद 10 साल बाद जो है इस जगह पे जमीन धंसी। इसी साल की जनवरी 5 में ये हुआ कि एनटीपीसी जो है ना, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन, जो कि कोल माइंस को देखती है, थर्मल पावर को देखती है, कह रहे 5 जनवरी को थर्मल पावर ने इशू कर दिया एक स्टेटमेंट को अपना पल्ला झाड़ते हुए, वॉशिंग इट्स हैंड ऑफ करते हुए। वॉशिंग हैंड ऑफ करना मतलब अपना पल्ला झाड़ लेना, अपने हाथ धो लेना। तो इसे स्टेटमेंट निकाली अपना पल्ला झाड़ते हुए इस अनफोल्डिंग क्राइसिस से, इस ऐसे क्राइसिस से जो अनफोल्ड कर रहा है आपके सामने थोड़ा थोड़ा करके निकल करके रिवील हो रहा है। और कब हुआ ये सारा काम? तब हुआ जब लोकल्स ने बिगेन कर दिया, शुरू कर दिया उंगली उठाना, पॉइंट फिंगर करना तपोवन विष्णुगाड प्रोजेक्ट पे, और साथ ही साथ हेलांग मारवाड़ी बाईपास पे भी, और किस तौर पे, एक हिस्से के तौर पे चार धाम यात्रा के जो बनाया जा रहा है। तो लोकल्स ने ही बोला भी रहने दो ये चार धाम, हमारी तो ऐसी तैसी हो रही है, जमीन पानी में जा रही है, घर डूब रहे हैं, लोग मर रहे हैं, तो आप ये विष्णु घाट और ये चार धाम बाद में कर लेना, पहले कोई साइंटिफिक इंक्वायरी करवाओ। एनटीपीसी ने एक स्टेटमेंट निकाल दी, हमारा तो इसमें कोई हाथ नहीं है, हमारा कुछ लेना देना नहीं है। सेंटेंस समझ में आ रहा है ना? एनटीपीसी की वर्ब है इश्यूड, लोकल्स की वर्ब है begin. Wash its hand off करना मतलब क्या करना, अपना पल्ला झाड़ना, किसी चीज से हाथ साफ कर लेते हो ना पल्ला झाड़ के, वॉश योर हैंड्स ऑफ करते हैं। अनफोल्डिंग मतलब जो फोल्ड कर रहा है, जो रिवील कर रहा है, थोड़ा थोड़ा करके हमारे सामने ये क्राइसिस आ रहा है। और आगे बढ़ते हैं, कह रहे हैं scientist from council of scientific and industrial research, national geophysical research institute set out on January tenth to examine the circumstances of the subsidence. कह रहे जो साइंटिस्ट हैं इस बड़े से इंस्टीट्यूट से, जिसका नाम है इतना बड़ा, council of scientific and industrial research, national geophysical research institute, समझ गए ना। कह रहे हैं इन सब जगहों से जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने किया सेट आउट। सेट आउट एक फ्रेजल वर्ब है कॉमन इंग्लिश में, इसका मतलब होता है किसी जर्नी को शुरू करना, किसी सफर पे चले जाना। तो इस सफर पे निकल गए जनवरी 10 को, और क्यों निकले कि एग्जामिन करेंगे, जांच करेंगे उन हालातों की जो ये सब्सिडेंस के से जिन, जिनसे सब्सिडेंस निकली है, जिसकी वजह से ज़मीन यहाँ पे धसी है। तो पाँच तारीख को जब लोगों ने शोर मचाया ना, उसके बाद साइंटिस्ट जो है उनको भेजा गया कि आप जाके देख के आओ क्यों हो रहा है। साइंटिस्ट की वो है सेट आउट। सेट आउट बोलना किसी चीज़ को कमेंस करना, एक जर्नी को, एक सफ़र को। सरकमस्टांस, सिचुएशन, हालात, कॉन्टेक्स्ट, है ना, देख चुके हो ना, कंडीशन, किसी भी चीज़ को हालात को बोलते हैं इंग्लिश में सरकमस्टांस। कह रहे both the national and the state governments must heed the team's findings even if it means ceasing further construction work. कह रहे दोनों को ही, एक तो नेशनल और दूसरा स्टेट गवर्नमेंट्स को सुन ही लेना चाहिए, हीड कर ही लेना चाहिए, सुनवाई कर लेनी चाहिए इस टीम की फाइंडिंग की जो रिसर्च टीम अभी गई है, अगर जब भी फाइंडिंग इनकी आएगी। कह रहे अगर यहाँ तक कि इसका मीनिंग ये भी निकले कि आप सीज करना पड़े, आपको रोक देना पड़े आगे कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज़ को, फर्दर कंस्ट्रक्शन वर्क्स को। नेशनल और स्टेट गवर्नमेंट्स की वर्ब है मस्ट हीड, हीड का मतलब है सुनवाई करना, इट की वर्ब है मीन्स, हीड के बाद में टू नहीं लगा है क्योंकि हीड यहाँ पे वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब के साथ में मेन आकर के। हीड जब नाउन होता है तो अपने बाद में क्या लेता है सर, हमेशा टू लेता है। सीज करना, सीज का मतलब है रोक देना, स्टॉप कर देना किसी एक्टिविटी को, डिसकंटिन्यू कर देना। चलो आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे। सरकार कर क्या रही है? कह रहे जी experts and civil society have called on the government on many occasions to ease its dam building spree. इतना ही पढ़ेंगे, लंबा सेंटेंस है। कह रहे जो एक्सपर्ट है, विद्वान है, और जो सिविल सोसाइटी है, नागरिक समाज है, है ना, कह रहे इन दोनों लोगों ने मिलकर के सोसाइटी और एक्सपर्ट्स ने कॉल ऑन किया है। कॉल ऑन करना मतलब मांग करना, किसी से डिमांड करना। इन्होंने डिमांड की है सरकार से, और कब, कई दफ़ा ऑन मैनी ओकेजन्स, कि ये ईज करें, ये धीमा बनाएं अपनी डैम बिल्डिंग की स्प्री को, डैम बनाने की झड़ी को, थोड़ा सांस लेकर के डैम बनाएं, ऐसे बनाते ही ना जाएं। कह रहे आगे कोमा लगा के of late over rivers in north and north east. कह रहे जल्दी ही में ही बात करें, अगर रिसेंटली बात करें, लेट में बात करें, लेटेस्ट में ऑफ लेट, तो उन रिवर्स के ऊपर जो है नॉर्थ में और नॉर्थ ईस्ट की जो है राज्यों में। अब देखो लगा है सेमी कॉलम। दूसरा क्या बोला इन्होंने, दूसरा ही बोला है to moderate tourism in the regions to be sustainable, और तीसरा ही बोला है to not allow, to not blow off unstable hill sides to widen roads. तो दूसरा इन्होंने ये भी बोला है कि आप मॉडरेट करें टूरिज्म को, टूरिज्म को भी नरम बनाएं इन रीजन्स के अंदर, ताकि वो सस्टेनेबल हो सके, ताकि वो अप्रोप्रिएट हो सके, टिकाऊ हो सके। एक साथ में पंद्रह पंद्रह बीस बीस हज़ार जो है पिलग्रिम्स को मत भेजा कर दिया करा करो, पाँच सौ पाँच सौ करके भेजो, मॉडरेट बनाओ, लोगों को यहाँ आने से रोको कि मत आए वो यहाँ, है ना। तो और ये करें। और तीसरा क्या है, ब्लो ऑफ ना करें, बम से ना उड़ाएं ऐसी हिल साइड्स को, ऐसे पहाड़ों के जो है किनारों को, रोड्स को वाइडन करने के लिए, सड़कों को चौड़ा करने के लिए। तो यहीं के लोग बैठे कह रहे हैं कि हमारी सड़कें मत चौड़ी करो, लोगों को यहाँ मत भेजो, ज़्यादा ज़्यादा डैम्स मत बनाओ, हमें यहीं पे रहना है। एक्सपर्ट्स और सिविल सोसाइटी की वो है have called on. Call on करना, मांग करना। स्प्री का मतलब आप जानते हैं, झड़ी को बोलते हैं। सस्टेनेबल मतलब जो टिकाऊ हो, फीजिबल हो, वाइबल हो, जो लंबे वक्त तक चल सके, उसको बोलेंगे सस्टेनेबल।
कॉल ऑन मैंने आपको बता दिया डिमांड करना। कॉल फॉर भी डिमांड होती है, लेकिन कॉल ऑन होती है किसी इंसान से, किसी सरकार से, प्रशासन से डिमांड करना, और कॉल फॉर होता है किसी चीज़ के लिए डिमांड करना, है ना। जैसे the protesters called for a strike, protesters ने एक स्ट्राइक की डिमांड की। जब किसी चीज़ के लिए करते हो ना तो फॉर लगा के किसी इंसान से करते हो तो कॉल ऑन या अपॉन से। अब तीन फ्रेजल वर्ब्स और बनती हैं कॉल से, कॉल अप, कॉल एट और call in on. Call up का मतलब होता है किसी को फोन कॉल करना। कॉल एट का मतलब होता है किसी गाड़ी का, किसी बस का, किसी एयरप्लेन का छोटे छोटे पीरियड के लिए किसी स्टेशन पे, किसी लोकेशन पे रुकना। जैसे गाड़ी निकली अहमदाबाद से ग्वालियर, तो रुकते हुए जाएगी ना, तो वो कॉल ऐड करेगी हर स्टेशन पे पाँच पाँच मिनट का। और लास्ट जो फ्रेजल वर्ब है कॉल इन ऑन समबडी, इसका मतलब होता है किसी के पास एक ब्रीफ विजिट पे करना। आपकी मदर बीमार है, चलो मदर तो घर में रहती हैं, आपके मामा जी बीमार हैं तो मामा जी से मिलके आप ऑफिस चले गए, है ना, तो आपने कॉल इन ऑन your मामा जी किया, मामा जी से एक छोटी सी मीटिंग की, ब्रीफ विजिट उनको किया। तो भैया ये सब इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में आती हैं, याद करवा रहा हूँ बार बार, यूज़ करो जितना हो सके, है ना। रीडिंग करोगे तो बार बार आएंगी ये। ले लो इनका स्क्रीनशॉट, आगे बढ़ते हैं। चलो, ब्लो ऑफ करना मतलब उड़ा देना। कह रहा है heavy rains in Aizawl in July triggered subsidence, exposing poor zoning enforcement and oversight of the regional carrying capacity. अब ये सेंटेंस थोड़ा सा टेक्निकल है, टेक्निकल है, समझा दूंगा, लेकिन चलो समझाता हूं फिर आप देखो कितना समझ में आया। कह रहे भारी बरसात जो है आइजवाल में, और क्या हुआ, कब हुई, जुलाई के अंदर। कह रहे इसने ट्रिगर कर दिया सब्सिडेंस को, जमीन के धंसने को। और कैसे किया, एक्सपोज करते हुए एक तो पुअर जोनिंग एफर्ट्स को या पुअर जोनिंग इन्फोर्समेंट को, और दूसरा एक्सपोज करते हुए ओवरसाइट को, कोताही को, ढिलाई को रीजनल कैरिंग कैपेसिटी में, इस दूसरी चीज में। अब ये दोनों चीजें क्या समझ लो। देखिए जोनिंग इन्फोर्समेंट होता है, सरकार जोन बनाती है हर एरिया में, खास करके प्रोटेक्टेड एरियाज में, कि ये जंगल बनेगा या घर बनेंगे या दुकानें बनेंगी। लेकिन कोई बदमाश होता है, जंगल में दुकान बनाऊंगा, सस्ती जमीन लेकर के घर बना लूंगा, तो जोनिंग इन्फोर्समेंट करनी पड़ती है फिर सरकार को जब भी जोनिंग का वायलेशन होता है। तो यहाँ पे एक्सपोज क्या हुआ कि यहाँ पे जोनिंग इन्फोर्समेंट बहुत पुअर है। दस में से एक केस को ही सरकार पकड़ती है, नौ केस तो पैसा देके निकल जाते हैं। लोग कहीं भी कुछ भी बना रहे हैं ना, तो इससे क्या होता है, वहां की जमीन खराब होती है। तो ये होगी जोनिंग इन्फोर्समेंट पुअर है। दूसरा ओवरसाइट बताइए रीजनल कैरिंग कैपेसिटी में, ये और कुछ नहीं है, किसी एरिया के अंदर पहाड़ी या जंगलों में एक कैरिंग कैपेसिटी बनाती है सरकार की, इससे ज़्यादा लोग यहाँ नहीं रहेंगे, अगर रहेंगे तो यहाँ का इकोसिस्टम जो है डिस्टर्ब हो जाएगा। और ये सिर्फ ना इंसानों के लिए बनाई जाती है बल्कि जानवरों के लिए बनाई जाती है कि इस जंगल में दो सौ से ज़्यादा शेर नहीं रह सकते, अगर रहेंगे तो आपस में लड़ मरेंगे। तो ये रीजनल कैरिंग कैपेसिटी इंसानों की बात हो रही है, उसमें ओवरसाइट बरती गई है और जोनिंग इन्फोर्समेंट भी आइजवाल में, मिजोरम में नहीं करवाया गया। समझ में आ गई बात? थोड़ा डिटेल में बता रहा हूँ मैं, पर ये चीज़ें चलो आती हैं समझ में तो अच्छी बात है। रेंज की वो है ट्रिगर्ड। आगे करें जी, but in Joshimath which is particularly prone to landslides, questions about zoning, carrying capacity and tipping points have all been set aside.
कह रहे लेकिन अगर जोशीमठ को देखोगे ना, जो कि खास करके प्रोन है, डिफेंसलेस है, ससेप्टेबल है, वल्नरेबल है, मजबूर है लैंडस्लाइड्स के सामने, जहाँ पे लैंडस्लाइड्स होती होती हैं। तो ये जो सवाल है ना जोनिंग के, कैरिंग कैपेसिटी के, टिपिंग पॉइंट्स के, इन सभी सवालों को क्वेश्चन असाइड, सेट असाइड कर दिया गया है, दरकिनार कर दिया गया है, साइड में रख दिया गया है कैंसिल करके। आगे बात समझ में? तो यहाँ तो ये सवाल हो ही नहीं रहे हैं, मिजोरम आइजवाल में होते तो हैं, यहाँ तो होते भी नहीं हैं। चलो अब ये कॉन्सेप्ट आप समझ चुके हैं। जोनिंग मतलब किस जोन में कौन रहेगा, कहाँ पे जंगल, कहाँ पे घर, कैरिंग कैपेसिटी किस एरिया में कितने लोग रह सकते हैं, कितनी कैरिंग कैपेसिटी है उस एरिया की, टिपिंग पॉइंट वो वाला पॉइंट जिसके बाद में सरकार को अब दखल अंदाजी देनी है, उसको बोलते हैं टिपिंग पॉइंट्स। क्वेश्चंस की वर्ब have been set aside. चलो, कह रहे the subsidence in Joshimath has captured the nation's attention because it is a destination for both pilgrims and tourists, but it is far from being the site of the first or the deadliest incident. कह रहे जो भूस्खलन है, जो लैंडस्लाइड है, जो जमीन धंसने काम है जोशीमठ नाम की जगह पे, इसने कैप्चर कर लिया है नेशन की अटेंशन को, पूरे देश के आकर्षण को, पूरे देश के फोकस को। क्यों किया भाई ये? कह रहे क्योंकि ये एक डेस्टिनेशन है दोनों के लिए, एक तो तीर्थ यात्रियों के लिए, पिलग्रिम्स के लिए, और दूसरा टूरिस्ट के लिए यानी पर्यटकों के लिए। इस वजह से यहाँ पे इतनी मीडिया अटेंशन मिल रही है, नहीं तो ये काम तो रोज हो रहा है। कह रहे लेकिन ये फार फार है बहुत, ये बहुत आज भी दूर है। और किस चीज़ से, फ्रॉम लगा के बता रहा है, होने से वो जगह जो या तो सबसे पहले और या फिर सबसे डेडलीस्ट इंसिडेंट की है। तो इससे पहले भी बहुत इंसिडेंट हो चुके हैं और इससे ज़्यादा मारक और घातक भी हो चुके हैं। बस जोशीमठ को अखबारों में इसलिए देख रहे हो आप क्योंकि यहाँ पे तीर्थ यात्री तीर्थ करने जाते हैं। सब्सिडेंस की वर्ब है हैज कैप्चर्ड, इट की वर्ब है इस, इट की वर्ब है इस। पिलग्रिम्स का मतलब है तीर्थ यात्री, तीर्थ यात्रा को बोलते हैं पिलग्रिमेज, है ना। पिलग्रिम मतलब यात्री, पिलग्रिमेज मतलब यात्रा। कह रहे जी the government must undertake whatever repair and restoration efforts it is undertaking at Joshimath at all the other sites as well. कह रहे गवर्नमेंट को अंडरटेक करना ही होगा, गवर्नमेंट को एग्जीक्यूट करना ही होगा। अंडरटेक करना मतलब अपने जिम्मे लेना किसी काम को, किसी काम का जो है एग्जीक्यूशन शुरू करना। तो सरकार को एग्जीक्यूशन करवाना ही होगा जो भी रिपेयर और रेस्टोरेशन एफर्ट्स ये कर रही है, जो भी रिपेयर के या बहाली की कोशिशें कर रही है। रेस्टोरेशन मतलब चीज़ों को पहली सिचुएशन में लाना, पहली अवस्था में लाना, रिस्टोर करना। जो भी यहाँ पे कर रही है ना, इट इज अंडरटेकिंग जोशीमठ पे। और कहाँ अंडरटेक करना होगा इसको? इसको करना होगा at, at all the other sites as well, दूसरी साइट्स पे भी। क्योंकि जोशीमठ पे तीर्थयात्री जाते हैं तो यहीं पे मत करो सारा रिस्टोरेशन, यहीं पे रिपेयर मत करो, ऐसी जगहें और भी हैं भारत में, वहाँ पे भी थोड़ा सा ध्यान देना होगा। गवर्नमेंट की वर्ब है मस्ट अंडरटेक, इट की वर्ब है इज अंडरटेकिंग। कह रहा जी finally the national and the state governments must listen to both science and the people already living near mines and dams. कह रहे फाइनली जो नेशनल और स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनको सुनना ही चाहिए, लिसन टू करना ही चाहिए दोनों को, एक तो साइंस को और दूसरा उन लोगों को जो पहले से ही माइंस और डैम्स के नज़दीक रहते हैं, जो सबसे ज़्यादा खतरे में अपना जीवन जीते हैं। National governments and state governments दोनों की वर्ब है दोनों को निकाल ही देता हूँ मैं, है ना। गवर्नमेंट सी बन गया सब्जेक्ट आपका, वर्ब होगी मस्ट लिसन। लिसन के बाद में हमेशा टू आएगा, जिसको भी सुन रहे हैं, I am listening to you, you are listening to a song, है ना। लिसन अ सॉन्ग गलत है, टू लगाना पड़ेगा, लिसन टू अ सॉन्ग ऐसे ही होता है। ये टू प्रपोजिशन फिक्स्ड है। कह रहे there is an argument to allow economically developing countries to emit more before becoming carbon neutral. कह रहे एक आर्गुमेंट सी चलती है दुनिया भर में, एक दलील पेश की जाती है, देयर इज एन आर्गुमेंट, और किस चीज़ की भाई, अलाउ करने की इकोनॉमिकली डेवलपिंग कंट्रीज को, आर्थिक तौर पे विकासशील देशों को, कि वो एमिट करें, वो डिस्चार्ज करें और ज़्यादा, वो धुआँ छोड़े मोर, और इससे पहले, किससे पहले भाई, before becoming carbon neutral, carbon neutral बनने से पहले। कार्बन न्यूट्रल का मतलब है जितना कार्बन धुआँ छोड़ोगे उतने ही पेड़ पौधे भी लग जाएंगे, उतना कार्बन सोख भी लोगे। तो एक आर्गुमेंट है कि गरीब देश तो अभी धुआं छोड़ सकते हैं क्योंकि वो तो अभी गरीब हैं, कह रहे लेकिन but it is not a free pass to plunder natural resources at the cost of climate justice. कह रहे लेकिन ये एक फ्री पास नहीं है, ये आर्गुमेंट से आपको एक क्लीन चिट नहीं मिल जाती कि आप लूट खसोट करो, प्लंडर करो, रॉब करो, और किसकी, नेचुरल रिसोर्सेज की, प्राकृतिक संसाधनों की, और किस पे, क्लाइमेट जस्टिस की कॉस्ट पे, क्लाइमेट जस्टिस की कीमत पे। आप बोल रहे हो मैं तो क्लाइमेट जस्टिस कर रहा हूँ, गरीब देश हूँ, मेरे को तो कोयला निकालने दो जितना निकलता है, अमीर देशों के बराबर जब मैं निकाल लूंगा तब मैं भी कुछ काम करूंगा अच्छा। कह रहे लेकिन इसी चक्कर के अंदर कोई फ्री पास नहीं मिल गया कि आप जो है नेचुरल रिसोर्सेज को लूट खसोट करके खराब करो। प्लंडर आप समझ गए, लूट खसोट करना, रॉब, लूट, रैनसैक प्लंडर के सिनोनिम है। स्टील भी बोलते हैं, चोरी को भी प्लंडर बोलते हैं। अच्छा, एमिट करना मतलब डिस्चार्ज करना धुएं को। आर्गुमेंट की वर्ब है is, there से क्लोज शुरू हुआ है इसलिए सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब सिंगुलर रखी गई है, इट की वर्ब है इज। ये जो फ्रेज है ना एट द कॉस्ट ऑफ, इसका मतलब होता है इस कीमत पर, इस कीमत पर। अब इस कॉस्ट, इस फ्रेज की गलती ही है, इसमें गलती ही होती है, इस पे ऑन द कॉस्ट ऑफ लगा हुआ आपको एग्जामिनर दे सकता है। सही को, सही जो फ्रेज है वो एट द कॉस्ट ऑफ ही आपको यूज करना है। एग्जाम्पल के लिए, soldiers protect the nation on या at the cost of their own life. Soldiers महफूज रखते हैं देश को अपनी खुद की जान की कीमत पे, तो ऑन द कॉस्ट ऑफ गलत हो जाएगा sir, at the cost of आपको सही यहाँ पे बना के रखना है। ठीक है, चलो आ जाओ अपने क्विज पे आज के। सिंपल सा ही आर्टिकल था, इंटरेस्टिंग था, मेरे ख्याल से अब आपको 100% अंडरस्टैंडिंग एटलीस्ट 80-90% तो आई गई होगी। कोशिश किया करो सेल्फ रीडिंग करने की, उसके बाद वीडियो को चलाया करो ताकि आप सीख सको, खुद से पढ़ना भी तो आना चाहिए ना। फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है जोशीमठ सब्सिडेंस जो है, यहाँ पे जो जमीन धसी है, इसको स्पेशल फोकस क्यों मिला है? Why the Joshimath has gained special focus, बावजूद ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स के अकर होने के बहुत सारी दूसरी जगहों पे। तो क्या रीजन है कि जोशीमठ जोशीमठ हो रहा है, जबकि इससे पहले मेहसाणा में और मिजोरम में, आइजवाल में भी बहुत कुछ हो चुका है। भाई इसमें ये अपने आप में इंटेंसिटी यूनिक वाला था ये इंसिडेंट, ये बहुत अनएक्सपेक्टेड था। ये आपको लगता है कि कोई भी आंसर नहीं बनेगा, नन ऑफ द ऑल्टरनेटिव्स, या आपको लगता है कि ये बहुत फेमस जगह थी तीर्थ यात्रियों और टूरिस्ट के लिए, इस वजह से इसको इतनी हाइप मिली हुई है। तो आंसर मेरे ख्याल से निकल ही गया होगा जिसने आर्टिकल ठीक से पढ़ा है। फर्स्ट कमेंट में आंसर डाल रहा हूँ, इसी लेक्चर के नीचे जाके चेक कर लेना।
दो और तीन में दो एरर्स मिलेंगी। एरर्स कहाँ मिलेंगी थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ मैं। एक मिल सकती है इसके आसपास और दूसरी एरर मिल सकती है शायद आपको इस वर्ड के वजह से या इसके आसपास। तो देख लेना कहाँ एरर्स, निकालो, फर्स्ट कमेंट से आंसर मैच कर लेना। थर्ड में आपसे पूछा है call in on, call in on इसका क्या मीनिंग होता है? फ्रेजल वर्ब थी, करवा चुका हूँ ना, call at, call off, call up, call for, call on, तो कॉल इन ऑन क्या होता है? चौथा पूछा है आपसे तीर्थ यात्रा को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, आर रिलीजियस जर्नी को। याद रखना तीर्थ यात्री नहीं पूछा जा रहा है, तीर्थ यात्रा पूछा जा रहा है, तो यात्री वाला मत लिखना ना, यात्रा वाला लिखना। छह में आपसे पूछा है सेंटेंस को इंप्रूव करके दिखाओ। इसमें एक शायद फ्रेज लगा हुआ है ऑन द कॉस्ट ऑफ, अगर इसमें लगे कोई इंप्रूवमेंट करनी है तो इंप्रूव करके इसको दिखाना। छह क्वेश्चंस के आंसर इसी वीडियो के, इसी लेक्चर के फर्स्ट कमेंट में आउट ऑफ सिक्स कितने मार्क्स मिले जरूर से बताना। मुलाकात लेंगे आपसे कल की क्लास में इसी तरीके से, hopefully. Until then courses available है ऐप पे, राइटिंग, एसएससी और बैंकिंग तीनों के टॉप नॉच कंटेंट है। आप जानते हैं कंटेंट पूरा लॉजिकल होता है, रिकॉर्डेड कोर्सेज हैं, कोर्सेज लाइव नहीं है, रोज लाइव बैच बनाए भी नहीं जा सकते हैं। तो आपको फर्स्ट वीडियो से कोर्स को शुरू करते हुए जाना है और भरपूर फायदा लेना है। ऐप को डाउनलोड करें, फर्स्ट कमेंट में आंसर रखा हुआ है, फर्स्ट कमेंट में आपका लिंक भी रखा हुआ है। कोई भी क्वेरी हो टीम से बात कर सकते हैं इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके। Until then.